Hello mamalog, welcome है आप लोग का फिर से एक बार मेरा चैनल में। तो आज हम लोग जा रहे थे PAGLAHAT। वहाँ जाके आप लोग को ऐसा ऐसा वीडियो दिखाएंगे गोरू का कि आप लोगों को पगला कर देंगे। तो PAGLAHAT से एक भाई है, उनका फ़ोन आया था HASIB DAIRY FARM का, जो कि PAGLAHAT Al Shafi cattle farm का आगे है, मतलब एकदम आखिरी वाला खटाल है। PAGLAHAT पहला वाला ब्रिज से पहले जो रास्ता जा रहा है अंदर के तरफ, उस तरफ ब्रिज का बाद वाला खाल नहीं पकड़ना है, उससे पहले वाला Al Shafi cattle farm है, वहाँ से आगे सीधा स्ट्रेट जाइएगा, आप लोग को नज़र आ जाएगा HASIB DAIRY FARM। तो चलिए आप लोग को लेके चलते हैं HASIB DAIRY FARM। तब तक का रास्ता में थोड़ा chakallas हम लोग करते हुए जा रहे थे, धूप था बहुत, लेकिन आप लोग का लिए ना वीडियो बना के जो दिल में ठंडक पहुँचे है ना mamalog, उसका आगे तो ये सब धूप भी कुछ नहीं है, मतलब कि दिल खुश और कलेजा तर। तो चलिए हम लोग आ गए ये HASIB DAIRY FARM। तो आप लोग देख लीजिए, बैनर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, भाई को कांटेक्ट करिएगा, कांटेक्ट करके जाइए। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा अच्छा कलेक्शन है भाई का खटाल में। भैंस है, गोरू है, बैल नहीं मिलेगा आपको, बड़ा बड़ा वैसा गोरू मिलेगा लेकिन बैल नहीं मिलेगा। तो भाई का पास लिमिटेड कलेक्शन है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो जल्दी जाइए, कहीं माल जो है सब चटक निकल नहीं जाए। तो भाई का खटाल में लगभग 12-14 गोरू है, उससे ज़्यादा नहीं है। उसमें कुछ आपको मीडियम रेंज का भी गोरू मिलेगा और बड़ा गोरू भी मिलेगा, जैसे कि आप लोग को हम वीडियो में दिखा रहे हैं। देखिए ये सब जो है, ये सब भाई का मीडियम रेंज वाला गोरू है, ठीक है। माशाल्लाह सभी गोरू अच्छा है, कोई गोरू ख़राब नहीं है। और पिछला गोरू, पिछला वीडियो में मलिक डेयरी फार्म का वीडियो में mamalog इतना मोहब्बत और इतना प्यार लुटाने के लिए शुक्रिया, ठीक है। आप लोग सब हमसे मिलिए, इंशाल्लाह आप लोग को ट्रीट देंगे, इसलिए कि आप लोग का बहुत ही प्यार मोहब्बत आया उस वीडियो में। और मलिक डेयरी फार्म का बहुत सारा गोरू भी सोल्ड आउट हो गया माशाल्लाह, क्या ही बोले आप लोग को, दिल खुश हो गया मेरा। तो जिस भी भाई को वैसा वीडियो बनाना है तो आप लोग हमको कांटेक्ट करिए, नंबर हम आप लोग को अपना स्क्रीन में दे देंगे, मोबाइल नंबर, आप लोग कांटेक्ट करिए। और जो भी खटाल का वीडियो हो या पर्सनल कोई गोरू का वीडियो है, जो भी बनाने का, आप लोग हमको कांटेक्ट करिए, हम पहुंच जाएंगे। और बहुत सारा भाई लोग का comment आ रहा था कि हम प्राइस नहीं बताते क्योंकि पेड, पेड प्रमोशन है, पैसा ले रहे, तो ऐसा कोई बात, बात नहीं है। जो भी वीडियो बनेगा आप लोग के लिए वो मेरा तरफ से आप लोग को तोहफा, बिल्कुल फ्री, लूट लो। तो ये सब माल देखिए माशाल्लाह सब अच्छा अच्छा। ये वाला देखिए, लाल वाला जो है बहुत ही अच्छा गोरू था, मुंडी गोरू है, गोरू में बनावट बहुत अच्छा है। और उसका बगल में जो वाइट देख रहे हो वाला बाछी है। तो मतलब लिमिटेड कलेक्शन है, लेकिन सब माल चौकस है, देख के आप लोग का दिल खुश और कलेजा गुर्दा सब तर हो जाएगा। ये वाला माल देखिए माशाल्लाह, सलामी देख रहे हैं उसका, जिसको बोलते हैं हॉप, कोई लोग बोलता है पूट, यही सब बोला जाता है उसको। तो बहुत ही अच्छा गोरू था माशाल्लाह, मतलब बहुत अच्छा। और अभी देखिए पीछे का हल्का इसका बनावट थोड़ा सा बनेगा, लेकिन अभी वक्त है दो महीना, तो थोड़ा सा धीरज रखिए, तब तक का माल जो है देखने लायक हो जाएगा। उसका बगल में देखिए तेरे नाम, तो ये वाला गोरू का नाम है तेरे नाम, इसका सिंग देख लीजिए, ठीक है। जावेद हबीब से जाके बनाया गया है इसका सिंग, जो कि मतलब बहुत ही खूबसूरत लग रहा था, दोनों सिंग घुमा हुआ था और माल भी एक नंबर था भाई, क्या बोले आप लोग को। सामने से गोरू देख लीजिएगा तो ये गोरू का जो रुबाब है ना, देख के आप लोग का दिल खुश हो जाएगा। माल एक नंबर है, हाइट है, खूबसूरती है, सलामी है, पुट है, मतलब कोई भी चीज़ का कमी माल में आप लोग को मिलेगा नहीं। एक नंबर माल है, चौड़ाई भी है गोरू में और खूबसूरती का तो हम क्या ही आप लोग को बोले। सब गोरू आप लोग को वन बाय वन निकाल करके दिखाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए वीडियो में बने हुए रहिए और भाई का चैनल को subscribe करिए, लाइक करिए और अपना दोस्त लोग का साथ शेयर करिए। जो भी आप लोग का दोस्त यार है जो गोरू खरीदने मांग रहा है, उन लोग को ये वीडियो चिपकाइए, बोलिए कि मामा का वीडियो है, देखो, इसमें तुम लोगों को माल जो पसंद आएगा जाओ जाके खरीदो। आप लोग के लिए हम ढूंढ ढांढ के इतना मुश्किल से वीडियो ला रहे, इधर उधर जा रहे। अभी तो बहुत सारा गप्पा का वीडियो आना बाकी है, जाएंगे सब जगह गए, बहुत सारा वीडियो अभी जो है प्रोसेस में है, आने वाला है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी चैनल को फॉलो करके रखिए और अपडेट रहिए मेरा साथ, ताकि कहीं फिर हम वीडियो डालेंगे पता चला आपने देखे, कोई और देख लिया और वो जा करके माल ले लिया। खैर वो तो क्या है, नसीब नसीब का बात है, लेकिन माल जो हम ढूंढ ढूंढ के आप लोग के लिए लाया है ना, आप लोग भी देख के बोलिएगा कि हाँ क्या चीज़ है। और रेट तो ऐसा एक सौ साठ, एक सौ साठ, जाइए यार लूटिए। ये सब माल देखिए सामने से आप लोग देखिए, आप पीछे का तो दिखा दिया, कोई में आपको सिंगाड़ा कचौड़ी नज़र आया नहीं होगा, सब माल चौका से। आप सामने से भी देख लीजिए, सामने से चेहरा नूरानी, सींग देख लीजिए और सीना देख लीजिए और रस्सी भी देख लीजिए कौन कलर का है। तो ये सब जो है गोरू सब अच्छा गोरू। देखिए ये वाला वाइट गोरू जो है बाछी है, इसको निकालेंगे माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत गोरू है और एकदम शेप का गोरू है, ठीक है। एक बयान भी नहीं हुआ, मतलब फुल बाछी। ये वाला लाल गोरू मुंडी है, बहुत अच्छा गोरू। उसका बगल में देखिए या बड़ा हॉप, माल भी एक नंबर। और भाई का खडाल में सब गोरू बहुत अच्छा से साफ सफाइयत से रखा हुआ है। इसको देखिए तेरे नाम, और कान भी इसका छेदा हुआ, देखिए कान में बाली था सलमान खान का तरह, लेकिन बाली हम लोग उतरवा दिया, इसलिए कि इस चिंगड़ा गोरू सबको पसंद आता नहीं है, सब बोलेगा कि चिंगड़ा है ही, तो इसीलिए उतार दिया कान का बाली। सिर्फ बाल हेयर स्टाइल जो है वो बहुत खर्चा करके आया है, तो इसीलिए हेयर स्टाइल जो है हम लोग चेंज नहीं किया। ये वाला भी गोरू देखिए अच्छा गोरू है। भाई का लाड में ये पांच गोरू यहाँ लाइन से, छः गोरू पांच गोरू जो है, सब गोरू अपने में आप है, सब बड़ा गोरू है, ठीक है। और उसका बाद जो भी आपको मिलेगा सब मीडियम रेंज का गोरू है, ठीक है, मतलब हर हर, हर रेंज का गोरू है। अब उतना भी नहीं साठ हज़ार पचास हज़ार वाला भाई का पास गोरू नहीं है, ठीक है। हम आप लोग अभी वीडियो में बोल दे रहे, जा करके फिर आप लोग बोलिएगा पचास साठ वाला गोरू नहीं है, इसीलिए फिर भी जाइए, कोशिश करिए आप लोग पचास साठ में भाई अगर बोतल में उतर गए तो ले लीजिएगा। ये वाला गोरू देखिए, पहला नंबर गोरू माशाल्लाह, इसका चौड़ाई देखिए, बनावट गोरू में एक नंबर है, हाइट है गोरू में, गोल गाल है, ठीक है। और अभी दो महीना बाकी है, दो महीना खाएगा तो और गुलिया जाएगा। ये सब गोरू हुआ अच्छा गोरू है, मतलब बड़ा बड़ा गोरू, ये सब जो है बड़ा फर्मा का गोरू है। सामने से देखिएगा तो और ज़बरदस्त लगेगा, दूर से कैमरा में तो बाल समझ में आए नहीं, लेकिन फिर भी आप लोगों को तो दिखाने होगा ना मामा, सबको तो हम लेके जा नहीं सके, इसीलिए आप लोग का ये वीडियो से, वीडियो का माध्यम से आप लोग तक हम पहुंचा रहे हैं। आप लोग देखिए, पसंद करिए गोरू और स्क्रीनशॉट लेके भाई का नंबर में कांटेक्ट करिए भाई से। रेट आपको भाई बताएंगे, अगर आप लोग का पड़ता में गिरता है तो आप लोग चटक निकल जाइए वहाँ, और नहीं गिरता है तो फिर अगला वीडियो का इंतज़ार करिए। नया नया गप्पा तो आप लोगों के लिए हम ला ही रहे हैं। ये वाला माल देखिए, अब इसको निकाल अंदर लेकर के जा रहा है, देखिए माल बहुत ही अच्छा है, माल में हाइट भी है, गोलाई भी है, भारी गोरू है। पीछे का शेप थोड़ा सा बना हुआ नहीं है, लेकिन अभी टाइम है, तब तक का माल आप पहचान नहीं पाइएगा। एक दो हफ्ता बाद अगर आप देखिएगा ना तो आप पहचानने नहीं पाइएगा कि वही वाला माल है। अब बारी है तेरे नाम का, इसको देखिए माशाअल्लाह जो चीज़ है ना, मतलब कि एक नंबर बवाल चीज़ है। ये सब गोरू अच्छा क्वालिटी का गोरू है, ये हरियाणा गोरू है, दिल खुश हो जाएगा आप लोग का देखिए इसको, देखिए माल देखिए, हर चीज़ हर जगह से माल जो है ना, मतलब पूरा गोल, कहीं से कोई चीज़ का कमी नहीं है गोरू में। और हेयर स्टाइल तो इसका बहुत खर्चा करके हम लोग करवाया है ताकि थोड़ा देखने में और सुंदर लगे। सलामी भी इसका है, गोरू एकदम वाइट हो रहा था, भाई बोले कि नहलाए हुए एक हफ्ता हो गया है, माल तो जो है पूरा वाइट है। ये सब जो गर्दन उर्दन में देख रहे हैं ये सब ना थोड़ा सा मैला जम गया, समझे, नहीं तो माल जो है पूरा वाइट है। और माल में खूबसूरती आप लोग देखिए, पूरा शेप वाला गोरू है, कहीं पेट वेट कुछ नहीं निकला हुआ।
चौकस गोरू है, जाइए आप लोग पसंद करिए। भाई का ये वाला गोरू जो है हमको बहुत पसंद आया। रेट थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि बड़ा गोरू है, बड़ा गोरू का भाईजान लोग प्राइस होता है, तो इसीलिए ये वाला गोरू बड़ा है। रेट इसका थोड़ा भाई चढ़ के मांगेंगे, लेकिन बात वही है ना, बड़ा गोरू लेने वाला भी बहुत कोई होता है, तो उतना भी बड़ा नहीं है, टेंशन मत लीजिए। पाँच लाख दस लाख वाला माल नहीं है, ठीक है। आप लोग बात करिए भाई से, फिर भी जो भी मतलब बड़ा और खूबसूरत गोरू का शौकीन है, ये माल इंशाअल्लाह आप लोग को पसंद आएगा, समझे। इसलिए कि माल एक नंबर था। और इसका सिंग तो आप देख ही लीजिए, आपका नाम का सिंग है, तेरे नाम। गोरू चिक चिक के बोल रहा है हमको लो हमको लो हमको लो। अब उसका बाद है बारी तीन नंबर गोरू का। ये वाला गोरू भी माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त गोरू है। ये गोरू का जो शेप है ना, क्या ही बताया आप लोग को, उम्दा, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त शेप का गोरू है, समझे। मतलब जिम किया हुआ, प्रोटीन शेक पिया हुआ गोरू, इस सब शेप का गोरू बहुत कम मिलता है। खाली पीछे का थोड़ा सा बनेगा, अभी टाइम है बाकी, अभी बनना बाकी है। भाई बोल दिए कि भाई थोड़ा सा अभी रेडी होगा गोरू, लेकिन फिर भी हम आप लोग के लिए वीडियो लेकर के आया ताकि आप लोग देखिए। आप लोग का जाते जाते, आप लोग का ये वीडियो देख के जाते जाते गोरू चेंज हो जाएगा। आप लोग को समझ में भी नहीं आएगा कि पीछे का मामा बोल रहा था कि कम है, इसलिए कि भाई का मेहनत हम देखा, भाई खिलाते पिलाते बहुत अच्छा है। और गोरू का आप देख के समझ में आता ही होगा कि कितना साफ सफाइयत है गोरू में। और गोरू में रुबाब देखिए कितना ज़बरदस्त, एक नंबर गोरू है, कोई चीज़ का कमी ये भी गोरू में नहीं है। और पीठ में जो कलछा वो देख रहे हैं आप उसका सलामी में, वो सब कलछा जो है सब वाइड हो जाएगा, क्योंकि अभी गरम गिरा है, रुआ झड़ना अब शुरू होगा, ठीक है, और बदन बढ़ना भी अब शुरू होगा। ठंडा में हम ही लोग को नहीं देखे, दावत वावत में जाए कितना चाप के बिरयानी खाए हम लोग, अरे ठंडा का टाइम है, मार चाप के। तो वैसे ये लोग भी ठंडा में खाता है चाप के। ठंडा में तो बदन बढ़ता नहीं है, सुकड़ जाता है। गरम में टाइम आता है, जो चाप के खाया है वो पूरा चाप के फेंकेगा गरम में। तो इन लोग का भी जो है सब निकलेगा अभी गरम में बदन जो है माशाल्लाह। ये भी गोरू देखिए बहुत अच्छा है। और अभी सब गोरू फटना बाकी है, अभी सब गरम जैसा गिरा है, अभी सब गोरू फटेगा, अब अपना सही रंग दिखाएगा गोरू। तो जाइए आप लोग जा कर के देखिए, या फिर भाई से कांटेक्ट करिए, भाई आप लोग को जो भी डिटेल्स है सब गोरू का आप लोग को बता देंगे। ये वाला गोरू भी बहुत अच्छा शेप वाला गोरू है, मुंडी गोरू है। बहुत से लोग होते हैं जो मुंडी गोरू का शौकीन होते हैं, जो मतलब मुंडी गोरू ही पसंद करते हैं। तो ये देख लीजिए आप लोग, ये गोरू एक नंबर गोरू है।
और जो भी हमारे भाई लोग बोल रहे हैं कि मतलब चालीस हज़ार पचास हज़ार वाला बजट का भी गोरू दिखाने के लिए, तो रुको ज़रा, सब्र करो, वो सब गोरू भी आ रहा है, सब लाइन बाय लाइन है, सब आएगा, आप लोग को सब मिलेगा, टेंशन मत लीजिए। बिरयानी मिलेगा, साथ में नान रोटी चाप परोड़ी सब मिलेगा, टेंशन लेने का कोई बात नहीं है। अभी पगला चक्कर शुरू कहाँ किया मामा, गरम बहुत ज़्यादा है, कुछ कुछ जगह गया है, कवर किया है, वो सब वीडियो आने वाला है। ये वाला गोरू देखिए, यही का बात कर रहे थे हम, जो कि बाछी है। एक बयान भी नहीं हुआ गोरू का। और गोरू का चौड़ाई देखिए, इसका बनावट देखिए, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बना हुआ गोरू है। और जो भी भाई बाछी का शौकीन है, जो मतलब हर साल बाछी, बहुत ऐसा लोग है, हम हर जगह मतलब देखा है, कुछ ना कुछ लोग ऐसा होते हैं जो बाछी ही करते हैं हर साल, तो उन लोग का लिए ये बेस्ट ऑप्शन है, एक बार विज़िट करिए। और अगर लेने का इरादा से नहीं भी जा रहे तो कम से कम जाके देखिए, क्योंकि बाछी है और ऐसा बाछी मिलता नहीं है हर जगह, घर का पाला हुआ है। बाछी का आप लोग जानते हैं कि ऐसे दाम सब कितना मांगता है, तो आप लोग जाइए, ये बाछी देखिए, बहुत अच्छा बाछी है, गोलाई है माल में, एकदम टाइट हो रहा है, ठोस, मतलब वो आप उंगली अंदर गड़ाइएगा आपका उंगली टेढ़ा हो जाएगा, फिर आप इलेक्शन में वोट नहीं दे पाइएगा, इसीलिए ये सब रिस्क मत लीजिएगा, समझे। उंगली उंगली गड़ा के देखने का ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही माल देख लीजिएगा, एक नंबर माल है, माल पूरा शेप है, कोई कमी नहीं है। देखिए कैसी कर रहा था बदमाशीगिरी, बहुत चंचल गोरू है, बहुत मतलब एक जगह शांत खड़ा नहीं हो रहा था, ये खाली बोल रहा हमको सहलाओ, देखिए बोल रहा हमको सहलाओ, बोला ए सहलागा, बोल रहा नहीं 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 सहलाएंगे, ये बोल रहा नहीं सहलाने होगा। तो फिर आखिरकार उसको हम बोला भाई इसको एक काम करो, खोल के ले जाओ अंदर, बेकार ही एक्साइटमेंट में कुछ इधर उधर गिर पड़ जाएगा तो फिर चोट लग जाएगा, तो इसीलिए भाई ये वाला गोरू भाई इसको बोल करके हम अंदर करवा दिए। लेकिन माल बहुत अच्छा है, देखिए बहुत ही ज़बरदस्त गोरू है, बाछी है, एकदम गोल गाल है। इसका बाद बारी आया ये सब देखिए, ये सब भाई का मीडियम रेंज वाला गोरू है, ठीक है। ये सब गोरू भी आप लोग देखिए, काफ़ी अच्छा गोरू है, गोरू में चौड़ाई भी है, गोल है, भारी गोरू है, ऐसा नहीं कि ख़राब गोरू है। और अभी आप लोग को सबको बोल रहे हैं अभी काफ़ी टाइम है। घर का गोरू और खटाल का गोरू में फ़र्क है। खटाल में दो महीना में गोरू ऐसा चेंज हो जाएगा कि आप लोग समझ नहीं पाइएगा। ये अभी देखिएगा कुछ और, एक हफ्ता बाद आप लोग जा कर के देखिएगा कुछ और, समझे। ऐसा होता है खटाल में एक जगह रहता है गोरू, उन लोग का खिलाई पिलाई अलग है। गांव ग्राम में क्या होता है ना मामा, बेचाली ज़्यादा भूसी कम देता है, और ये सब जगह में एक एक गोरू दस किलो बारह किलो दाना उठाता है। तो आप सोच लीजिए गोरू कैसा होगा, होना चाहिए।
खैर ये सब गोरू है, भाई का खडाल में भैंस का भी कलेक्शन है। अभी भैंस का भी ट्रेंड बहुत ज़्यादा चला हुआ है, बहुत सारा लोग भैंस भी कुर्बानी कर रहे हैं, बड़ा बड़ा भैंस। तो भाई का यहाँ एक पर एक भैंस भी है, आप लोग को भैंस भी दिखाएंगे अभी, ठीक है। और कुछ कुछ भैंस को तो देख के हमको क्या बोले, मतलब देखिएगा ना, चेहरा देखिएगा ना वो लोग का, लग रहा कि चेहरा ही देख के डर लग रहा, उसको खोल के लेके जाएगा कैसे आदमी। खैर वहाँ पर जो खडाल का आदमी लोग है उन लोग है चढ़ाने के लिए, वहाँ जाके उतार भी देंगे अगर आप लोग थोड़ा लामा दीजिएगा तो। ये वाला गोरू देखिए, इसका भी अच्छा गोरू है, शेप वाला गोरू है, थोड़ा सा हाइट कम है लेकिन माल एक नंबर है। माल में शेप है, माल में गोलाई है और टाइट गोरू है, वजनदार गोरू है। सब गोरू में वजन रहता है। देखिए सलामी वलामी देखिए, बहुत ही खूबसूरत गोरू है और शेप वाला गोरू है। ऐसा गोरू मिलता बहुत कम है। कोई कोई गोरू आप लोगों को मिलेगा पेट निकला हुआ, पीछे सिंगाड़ा निकला हुआ, तो ये सब उस, उस टाइप का गोरू नहीं है। सब गोरू अच्छा है, कोई भी ख़राब शेप का गोरू नहीं है। कुछ गोरू का टू-, टूटा हुआ है, पीछे हल्का कम बना हुआ है, वो हम आप लोग को ऑलरेडी बता दिया, इसलिए कि आप लोग भी जो देख रहे हैं तो आप लोग को भी एक्सपीरियंस होगा ही इतना। तो वो सब गोरू को क्या है कि अभी वक्त है, तब तक का इंशाल्लाह काफ़ी अच्छा रेडी हो जाएगा। जो आप लोग को पीछे जो थोड़ा सा ये नज़र आ रहा है वो सब कुछ नज़र नहीं आएगा। ये सब गोरू भाई का अच्छा अच्छा गोरू है। ये लाइन में जितना भी गोरू था सब अच्छा था। इसमें से सिलेक्ट करके हम टोटल सात पीस माल आप लोग के लिए निकाला। और यहाँ पे देखिए एक ये वाला माल है, ये वाला माल भी एक नंबर है, मतलब कि बहुत ही ज़बरदस्त माल है, उम्दा माल है, ठीक है। इसका हम शॉर्ट्स डाला था तो कुछ लोग बोल रहा था कि इसका पेट है, तो भाई अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो थोड़ा देख लीजिए सही से कि इसमें कोई पेट वेट नहीं है, ठीक है। माल अच्छा है, माल पूरा शेप है। हम ही लोग बहुत ज़्यादा अगर ठूस लेते हैं कभी-कभी तो हम लोग अभी थोड़ा पेट निकल जाता है, फिर वो अपने आप जगह में आ जाता है। तो वैसे ही इसका भी थोड़ा सा पेट निकला हुआ है, खाया है, लेकिन उतना भी पेट नहीं है। गोरू का शेप है, देख के आपको समझ में आता होगा। गोरू पीछे ले, पीछे से उलट रहा और जवान गोरू है, एक बयान का गोरू है। सलामी देखिए, इसका शेप देखिए, ठीक है, बहुत ही अच्छा, मतलब क्या बोले। और इसका सींग जो है ना एक ठो, वो मतलब ये गुस्सा में आ करके अपना सींग वैसा कर लिया। आप लोग को जो हम तेरे नाम दिखाया ना, इसको भी उसी का तरह हेयर स्टाइल कराने का था, लेकिन क्या बोले अपॉइंटमेंट इसका मिला नहीं। बेटा बमक के ऐसा ठोकी इस दीवार में सींग कि एक तो सींग टेढ़ा हो गया। ये बोल रहा था हम अपने से कर लेंगे, लेकिन अपने से थोड़ी होगा, नौवा लोग जैसा कर देगा तो हम लोग थोड़ी कर सकेंगे अपने से। तो ये बेटा हदधर्मी करने गया, एक तो सींग इसका टेढ़ा हो गया, लेकिन फिर भी माल में गेटअप है। देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छा गोरू है भाई, बहुत अच्छा।
हमको गोरू बहुत पसंद आया, ये वाला गोरू, और वहाँ पर से दो गोरू बहुत हमको पसंद, तीन गोरू हमको अच्छा लगा। अभी तो मतलब ऐसा कुछ इरादा है नहीं, नहीं तो भाई से हम खुद दामदार करते। ठीक है, वो सब हो गया भाई गोरू का कलेक्शन। अब यहाँ पे आ गए हम लोग भैंस का कलेक्शन में। देखिए वाह वाह, नाक देख रहे हैं, हाईवे रोड है। हम्म, माशाअल्लाह, सींग देखिए इसका, वाह। और ये सब जो गोरू है ये सब अभी दुहाई का गोरू है। ठीक है, तो यहाँ से कोई भी गोरू sale के लिए नहीं है, जो भी sale के लिए था वहाँ पर था, और एक ये वाला गोरू था। तो अब भैंस लोगों आपको दिखा रहे पीछे से, इसको देखिए जल्लाद, इसका बदन देख रहे हैं आप, लग रहा है जिम किया हुआ बदन है। और इसको देखिए तो लगे घसकने नहीं मांग रहा, हिलने ही नहीं मांग रहा अपना जगह से, इतना भयानक। तो भैंस भी बहुत कोई mamalog पसंद करता है करना कुर्बानी। अभी नया एक एंटिक ट्रेंड चला हुआ भैंस का, तो आप लोग कोई भी अगर भैंस अगर लीजिएगा तो यहाँ पर जा कर के देखिए। भैंस लीजिएगा अगर तो साथ में आप लोग को एक ठो फ्रिज भी लेने होगा, इसलिए कि क्या करिएगा आप लोग, फिर चुर्री बना के आप लोग को भी खाने होगा। इसीलिए देखिए जिसका मतलब बड़ा ख़ानदान है, दोस्ती यारी जान पहचान ज़्यादा है, वो लोग लेते हैं और भर पेट दिल खोल के बांटते हैं। ये वाला भैंस देखिए माशाल्लाह, चमक देखिए इसमें चमक रहा है, और इसका चौड़ाई देख रहे हैं हड्डी का, आप सोच लीजिए इसका वजन कितना होगा। इसको भी देखिए, सब भैंस का कलेक्शन भाई का अच्छा था। ये एकदम जवान भैंस है, बछिया भैंस है, इसका ज़्यादा एज नहीं है, अभी पहली पहला बार बच्चा दिए। भाई से मेरा बात हुआ, भाई बोल रहे थे कि भाई पहला बार बच्चा दिए, अभी तीन चार महीना का इसका बच्चा है। तो मतलब सोच लीजिए कि बाछी भैंस है। तो भैंस का कलेक्शन भी यहाँ पे देख लीजिए भाई लोग का, बाप रे बाप एक पर एक भैंस है, तो मतलब देख करके एकदम दिमाग घोला हो जाएगा आप लोग का, ऐसा भैंस है। और इन लोग को देख के तो हमको इतना आदमी लोग का भी याद आने लगा, बाप रे बाप क्या बोले आप लोग को, मेरा घर में तो केडो ऐसा है। तो ये सब गोरू जो है सब sale का लिए जो जो है आप लोग को दिखाया। यहाँ पर सात आठ पीस भैंस भी है, वो सब भी आप लोगों को दिखाया। इसका देखिए हम्म, मुंह देख रहे, हमको देख रहे, हमको बोल रहा अभी तो मेरा वीडियो का है कर रहा। हम बोला हम करेंगे, मेरा दिल। हम बोला लात उत कहीं नहीं चला दे, लेकिन खडाल का जो आदमी था वो मेरा साथ में था, बोल रहा था कि घर घबराओ मत भाई, हम हैं तुम्हारा साथ। तो हम बोला ठीक है भाई चलो।
तो काफ़ी सारा भैंस और गोरू का कलेक्शन है यहाँ पे, ज़्यादा नहीं है, लिमिटेड है। गोरू 10-12 पीस गोरू है और 5-6 पीस भैंस है, इसलिए कि भाई का जो मेन काम है वो दूध का काम है। तो 10-12 पीस भाई गोरू रेडी किए थे, लेकिन जितना भी गोरू भाई रेडी किए सब अपने में यहाँ पे सब उम्दा गोरू है। आप लोग खडाल विज़िट करिएगा तो आप लोग को समझ में आएगा कि कैसा गोरू है। अगर आप लोग विज़िट नहीं भी करिएगा, मेरा वीडियो से आप लोग को कोई जानवर अगर पसंद आ रहा है तो भाई को स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप करिए। पहला वाला नंबर जो बैनर में है उस नंबर में भाई को कांटेक्ट करिए, कांटेक्ट करके बोलिए, वीडियो स्क्रीनशॉट दीजिए और मेरा नाम लीजिएगा आप लोग। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग को 15-20 हज़ार वहाँ पे डिस्काउंट नहीं मिलेगा, एक रुपया भी नहीं मिलेगा। आप लोग अपना दाम से लीजिएगा गोरू। और नया नया वीडियो आएगा, बहुत जल्दी आएगा, ठीक है। और जिसको भी भाई को वीडियो अपलोड कराना हो या कोई कुछ भी हमसे बात हो, कुछ जानना हो, मेरा नंबर में कांटेक्ट करिए। और बहुत ही जल्द मिलेंगे दारुन दारुन वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।